हे गाइस, देखो रिलायंस इंडस्ट्री, रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में तो पूरी दुनिया जानती है। रिलायंस कुछ बड़ा करने वाला है और ये तो सबको पता ही रहता है। रिलायंस में देखोगे तो धीरे धीरे जो है यहाँ पर कुछ लोग माल खरीद रहे हैं और बहुत मतलब कि रिलायंस के आस पड़ोस वाले ही, मतलब बोल सकते हैं नेबर, मतलब उनके जो पड़ोस में रहते हैं वही लोग जो है और कुछ बड़ा माल उठा रहे हैं रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर में। आपको पता ही होगा कि देखो जब तक रिलायंस नहीं दौड़ेगा तब तक निफ्टी को एक अच्छा खासा वेटेज नहीं मिलेगा ऊपर जाने में। जहाँ तक की बात करते हैं डाउजो में, तो लास्ट वर्किंग डे में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली है जो कि 2.59% है, बहुत ज़्यादा है। निफ्टी 50 की बात कर लेते हैं तो लास्ट टाइम निफ्टी में देखिएगा तो भाई ऊपर से नीचे आया और नीचे आने के बाद जब मार्केट बंद होने लगा तो थोड़ा सा रिकवरी टाइप में दिखाया। रिलायंस की बात कर लेते हैं तो रिलायंस जो है 3% भागा हुआ है। पिछले एक साल की बात कर लेते हैं तो पिछले एक साल में रिलायंस ने कुछ भी रिटर्न नहीं निकाल के दिया, उल्टा लॉस दिया। इसका चार्ट देखने के बाद पता चलता है, एक साल का चार्ट पैटर्न अगर आप देखोगे तो यहाँ पर पता चलता है कि ये जो stock है यहाँ पर ये हर बार की तरह फिर से नीचे आ चुका है, ठीक है, हर बार की तरह फिर से नीचे आ चुका है, देख लीजिए। तो ये जब भी नीचे आता है यहाँ से ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, देख लीजिए, तो यहाँ से भी ऊपर जाने की कोशिश करेगा। मतलब रिलायंस तो ऊपर ही जाएगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। और सब लोगों ने इसका 3000 का टारगेट दे रखा है, सभी लोगों ने इसका 3000 का टारगेट दे रखा है ऑलरेडी। तो यहाँ पर अगर आप सुपरस्टार के पोर्टफोलियो चेक करोगे तो यहाँ पर आपको जाना है इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के पास। किसके पास जाना है? इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। ये बड़े बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, बहुत बड़े बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, मतलब बहुत का मतलब बहुत ही बड़े होते हैं। पोर्टफोलियो देख रहे हो कितने लाख करोड़ का है, 19 लाख। उसके साथ साथ एसबीआई के पास देख लीजिए तो इसके पास 3.7 लाख करोड़ का है पोर्टफोलियो। लमसम लेके बोलना चाहोगे तो 4 लाख करोड़ आप बोल सकते हैं, एसबीआई के पास है। उसके साथ साथ यहाँ पर आईसीआईसीआई है, यहाँ पर रिलायंस ग्रुप की बात कर लेते हैं। रिलायंस ग्रुप का पोर्टफोलियो 2 लाख करोड़ के बाजू में देखने को मिला, 33% प्रॉफिट में है। अब रिलायंस ग्रुप के अंदर जाते हैं भाई, ये रिलायंस ग्रुप है, याद रखिएगा ग्रुप है, ये ग्रुप है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नेटवर्थ आपको बताया जा रहा है कि lump sum one lakh ninety seven thousand crore, मतलब 2 लाख करोड़ आप समझ लो है। अब इसमें से देखोगे तो रिलायंस इंडस्ट्री यहाँ पर खरीदा गया है, यहाँ देख सकते हो खरीदा गया है, यहाँ पर होल्डिंग बढ़ाई गई है। होल्डिंग जहाँ पर बढ़ाई गई है वहाँ पर बताया जा रहा है कि भाई रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड को भी खरीदा गया है, जहाँ पर 3.67% यहाँ पर बताया जा रहा है। बेचने वाले लोगों को H F C L, H F C L को यहाँ पर बेचा गया, रिलायंस कैपिटल को बेचा गया, वो सबको बेचा गया, लेकिन यहाँ पर रिलायंस इंडस्ट्री को खरीदा गया। देख लीजिए सबसे ज़्यादा पैसा यहाँ पर जो है रिलायंस में ही लगा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो रिलायंस इंडस्ट्री में 1.8 लाख करोड़, मतलब 1,80,000 करोड़ रुपए यहाँ पर लगा हुआ है। सारा पैसा जो है रिलायंस के अंदर ही लगा हुआ है। और, और भी इन्होंने देखिएगा जो खरीदा है हिस्सेदारी, मतलब रिलायंस को धीरे धीरे खरीदा जा रहा है। इससे ये पता चलता है कि भाई यहाँ पर कुछ तो बड़ा होने वाला है। देख लीजिए रिलायंस ग्रुप। और रिलायंस एक्चुअल में बहुत सारी चीज़ों में बिजनेस करता है, बहुत सारी चीज़ों में। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा रिलायंस के देख सकते हो पेट्रोलियम रिफाइनरी देखने को मिल रहा है, न्यू एनर्जी आपको देखने को मिला, टेक्सटाइल आपको देखने को मिला। कहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर, यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। देख सकते हो पेट्रोकेमिकल में आपको बताया जा रहा है, पेट्रोकेमिकल के बाद रिटेल में आपको बताया जा रहा, फिर उसके बाद फिर देख सकते हो जियो में भी है, तो और उसके साथ साथ इनके पास सब्सिडरी कंपनी भी है। तो रिलायंस अगर आप देखोगे तो इलेक्ट्रॉनिक्स में भी रिलायंस आपको देखने को मिल जाएगा। इनके बड़े-बड़े आपको शॉप वगैरह देखने को मिल जाएंगे, जो रिलायंस ये सारी चीज़ों को बेचने के लिए प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। रिलायंस में देखोगे तो टोटल 31 एनालिस्ट ने बोला है कि ऐसे stock को खरीदना चाहिए, बेचना चाहिए। टोटल 31 एनालिस्ट ने अपना रिकमेंडेशन दिया है, जिसमें से 19 का मानना है कि आप स्ट्रॉन्ग खरीद सकते हो stock को, 5 का मानना है कि खरीदिए, 4 का मानना है कि होल्ड कीजिए, और 1 का मानना है बेचिए, और 2 का मानना है कि ज़्यादा बेचिए। फिर भी देखिएगा तो अगर आप इंटरनेशनल मार्केट में देखोगे तो कंपनी एक बहुत बड़े लेवल पे काम कर रही है, जो कि अभी बहुत जल्द आपको देखने को मिल जाएगा 20 लाख करोड़ के बाजू में। इसका अगर आप शॉर्ट एनालिसिस भी कर लोगे तो भाई कंपनी के पास स्ट्रेंथ ज़्यादा है, अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, वीकनेस और थ्रेट नाम की कोई चीज़ नहीं है। थ्रेट देखो भाई, रिलायंस को किससे थ्रेट है, ये जिस सेक्टर में जाता है वो पूरे सेक्टर को कब्जा कर लेता है, पूरे सेक्टर को कॉम्पिटिट कर देता है। इनका एवरेज टारगेट अगर आप देखोगे तो बताया जा रहा है 2841, जो कि 12.4% तक का तेज़ी देखने को मिल सकता है। ये एवरेज बताया जा रहा है। बहुत सारे लोगों का 3000, 3200 का भी टारगेट दिया गया है, जहां पर बताया जाता है कि मार्केट लीडर है। रिलायंस का 90% से भी ज़्यादा स्टेक, कितना 90% से भी ज़्यादा स्टेक अगर आप चेक करोगे तो आ, वो रिलायंस के पास है, फॉरेन के पास है, डोमेस्टिक के पास है। केवल 10% ही है जो केवल पब्लिक को दिया गया, ओनली 10%। मतलब 90% सारा माल जो है फॉरेन, डोमेस्टिक और प्रमोटर्स के पास है, और उसके अंदर और भी बहुत सारे लोग आते हैं। देखो अगर आप ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते, एक सस्टेनेबल रिटर्न लेना चाहते हो धीरे धीरे करके, तो रिलायंस जैसे stock को मैं आपको बोलूँगा ओके, आप अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। एफडी से कई गुना ज़्यादा अच्छा रिटर्न निकाल के देगा। लास्ट वर्किंग डे में देखिए 54% से भी ज़्यादा डिलीवरी उठाया गया। तो मैं आपको बोलूँगा कि ये एक लंबे समय के लिए stock है जो आपको धीरे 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 अच्छा रिटर्न देता हुआ नजर आएगा। तो ये क्या है कि धीरे धीरे चलेगा, टोटल्स की तरह चलेगा धीरे धीरे। तो अगर आप थोड़ा स्लो रिटर्न बनाना चाहते हो लेकिन लंबे समय में ये भी ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आने वाले 5 सालों में, 10 सालों में तो बड़ा रिटर्न दे सकता है stock. हालांकि मैं ज़्यादातर लार्ज कैप stock के ऊपर फोकस नहीं करता, लेकिन जब अच्छी खबर आई है तो आपको बता देता हूँ सामने से। और अगर आप stock Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं फ्री में।